दोस्तो टमप्रेचर कंट्रोलर हमने खोल लिया है और इसकी इनपूट में ज़्यादे वोल्टेज आई है तो हम इसकी इनपूट ही ये चेक करेंगे ये देखे रेजिस्टेंस ओपन है, एम मुवी सोट है और हमारा ये कैपिस्टर भी पटका हुआ है नमस्कार दोस्तो अपने यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपको टमप्रेचर कंट्रोलर रिपेर करके दिखाएंगे, इसकी पूरी इलक्तोनिक्स रिपेर करके दिखाएंगे, अब हम इसको खोल लेते हैं दोस्तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बैला के निंटी दबा देख ले और वीडियो सबसे पहले आप देख लें तो अब हम इसको खोल लेते हैं ये देखें ये हमने कंटोलर को खोल लिया है तो दोस्तो ये डबा एक साइड में रख लेते हैं और ये देखें ये हमारी इसकी इनपूट है इस साइड से हम ये इनपूट चेक करेंगे यहां से ये इसका बोड निकाल लेते हैं यहां इस लोट में फसा हुआ है तो हमने ये इसका बोड निकाल लिया है दोस्तो और सबसे पहले हम इसकी ये वाली इनपूट चेक करेंग कि हमारी fuse resistance ये उड़ी हुई है तो इस त्रे से हम ये component चेक कर लेते हैं सबसे पहले दोस्तों हम इसकी input power supply ये ठीक कर लेते हैं तो दोस्तों जैसे हमारा movie VDR खराब हुआ है हो सकता है ये पूरा circuit हमारा बच गया है fuse resistance उड़ गई है कैपिस्टर फटक गया है तो दोस्तों हम ये तीन चीज रिपेर कर लेते हैं ये नई लगा लेते हैं कैपिस्टर निकाल लिया हमने ये वाला तो इसकी जहाँ दूसरा कैपिस्टर लगा लेंगे होल साप कर लेंगे और इसके बाद ये एक resistance निकाल लेंगे मोव निकाल लेंगे तो जिसकी तीनो चीज निकालके दीन चीज नुव लगा देंगे ये हम मने निकाल लिया है तो दोस्तो एक बार इनको चेक कर लें वैसे तो लगे-लगे हमने देख लिया था ये खराब थे तो देखिए दोस्तो ये ये सोट है 122 सों दिखा रहा है ये सोट है और ये तो ओपन ही है एकदम फटका हुआ है और रजिस्टेंस भी हमारी ये ओपन है तो दोस्तो यहां सोटिंग देख लेते हैं कि बार सोटिंग नहीं है देखिए बिलकुल ओपन है दिश्टेंस भी वैलू दिखा रहा है और ये हम डायोड चेक कर लेते हैं ये बिरिज लगावा है SMD कंपोनेट है इसमें सब ये दोस्तो ये हमारा बिरिज से है तो बस ये हमारी पाउर सप्लाई अब ये ठीक हो जाएगी बहुत आसान है आगे का सरकीट इसमें बचा हुआ होगा ये देखिए रिवर्स करके हम ये फिर देख लेते हैं लेट को रिवर्स करके हमें चेक कर ना चाहिए एक बार ये कुछ रिष्णेश दिखाता है कुछ नहीं दिखाता है तो ये ओपन सरकीट दिखा रहा है कैपिस्टर पर ये हमारा सब सही है अब हम इसमें कंपोनेट लगा देते हैं ये वाले कंपोनेट इसमें हम लगा देते हैं ये खराब है हमारे तो दोस्तो ये resistance, capacitor और movie इसमें हम लगाके इसको फिर open में ही इसको हम चलाके देखेंगे किसे हुआ है नहीं बाद में इसकी final fitting करेंगे तो दोस्तों next video मेरी रहेगी temperature controller को कैसे operate करते हैं इसकी setting कैसे करते हैं इसमें 2-3 setting होती है high temperature, low temperature immediate और कितने देर में इसको on off होना है, delay time बोलते हैं बहुत सारी इसमें setting है, कितने देर तक हमें temperature hold रखना है ये सब इसमें procedure होता है, ये पूरा micro procedure होता है देखे हमने component लगा दिया है, बंद कर दिया है तो दोस्तों इसको एक बार open में ही हम चेक कर लें दो wire लगा लेते हैं, दो wire लगा के यहाँ पर दो wire solder कर लेते हैं ये हमारी soldering हो गई है power supply input 220 इसमें हम लगाएगे ये हो गए हमारी connection यहाँ अब ये हमारा board है, इसमें हम power input दे देते हैं ये देखे दोस्तों हमने power input इसमें दे दिये और बत्ती इसमें ये जल गई है, देखे ये आ गया है इसमें हमने thermocouple नहीं लगाया है, तो दोस्तों ये test हो गया है अब आओ हम इसकी fitting कर लेते हैं ये देखे ये box ये हमारा और इसमें एक दो नंबर पर power supply है इस हिसाब से इसमें हम इसको पूरी assembly को इसमें push fit कर देते हैं ये push fit हमारा है box तो push fit हो गया है अब हम इसको एक और दो नंबर पर power supply देखे एक बार इसकी testing यहाँ final कर लेते हैं बाद में machine में हम इसको लगा लेंगे इसकी setting हम वहाँ भी कर सकते हैं और इसकी setting हम यहाँ भी आपको थोड़ी सी करके दिखाते हैं यह देखें दोस्तों इसमें यह set point लिखा हुआ है INE तो यह दिखा रहा है हमारा thermocouple open है और zero temperature दिखा रहा है तो दोस्तों देखें हम इसकी setting कैसे करते हैं यह set है और यह उपर नीचे यह यह ऐसे इसकी setting करते हैं यह जो उपर नीचे के हमारे arrow हैं इन से मूँ इससे temperature set कर सकते हैं यह इधर को जाने के लिए और यह इधर ऐसे set करने के लिए तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ वीडियो आपको च्छी लगी होगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें शेर करें और अभी तक आपने चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब भी कर ले जै हिन जै भारत थेंक्यू